पिछले पांच दिनों में 18 पर, एक महीने में 38 परसेंट, एक साल में एक सौ इक्यावन परसेंट रिटर्न देने के बाद GTL Infra बड़ा निवेश होने की उम्मीद है एलआईसी की तरफ से। शेयर धारक इंफ्रा बड़ा निवेश होने की उम्मीद है एलआईसी की तरफ से। शेयर धारक यहां पर होंगे मालामाल अगर ये खबर होती है सही। सबसे पहले कंपनी की बात की जाए तो एक infrastructure सर्विस प्रोवाइडिंग कंपनी है जो देती है आपको टेलीकॉम के टावर, और ये करीब अट्ठाईस हजार टावर हिंदुस्तान के हर कोने में प्रोवाइड करती है और शेयर्ड infrastructure ये देती है अपने अलग-अलग कस्टमर्स को। बट प्रॉब्लम है, डेप्ट बहुत बड़ा है, कैश फ्लो नेगेटिव है ऑपरेशन से। लेटेस्ट खबर की अगर बात की जाए तो देखिए बहुत बड़ा इंटरेस्ट आ रहा है इसमें रिटेल निवेशकों से भी और साथ-साथ में एलआईसी के थ्रू भी, क्योंकि अब दो सरकार की नियम बन रहे हैं। सबसे पहले कि गवर्नमेंट ने क्लियर कर दिया है अब टेलीकॉम सेक्टर में कम से कम तीन कंपनियां रहेंगी जो फ्रंट एंडिंग करेंगी। तो इसमें तीन कंपनियों में सबसे पहले कौन सी आ जाएगी आपकी एयरटेल, जिसका सबसे बड़ा मार्केट कैपिटल है यहां पर और सबसे बड़ा सर्विस प्रोवाइडर भी है। उसके बाद रिलायंस ग्रुप की जियो एक बहुत बड़े लेवल पर काम कर रही है, और तीसरा जो इंपॉर्टेंट आएगा यहां पर वो है वोडाफोन आइडिया का। तो ये तीनों कंपनियों को साथ-साथ में अपने कस्टमर को बढ़ाने के साथ-साथ में अपने हर जगह पर टावर नहीं लगा सकते हैं। तो इनका जो कॉमन डिनोमिनेटर आ रहा है तीनों में वो ये रहेगा कि कंपनी जो हमारे GTL Infra जैसी हैं उनको टावर बढ़ाने की कैपेसिटी बढ़ेगी, क्योंकि गवर्नमेंट ने भी यहां पर बताया है कि आने वाले सालों में अड़तालीस हजार और टावर्स उनको चाहिएंगे। तो ये सारी की सारी चीजें अब ये GTL Infra प्रोवाइड करेगा, और जिसके चलते हुए गवर्नमेंट का इंस्ट्रक्शन आ रहा है कि जो एलआईसी की होल्डिंग अभी बनी हुई है करीब करीब तीन परसेंट के आसपास एलआईसी की होल्डिंग है, तीन दशमलव छह प्रतिशत, इसको बढ़ाकर अपना स्टेक इंप्रूव किया जाए और ये शायद अप टू ट्वेंटी फाइव परसेंट तक इसको स्टेक लेने की कोशिश करेगा, क्योंकि गवर्नमेंट अब रिटेल को दिखाना चाहती है कि तीन कंपनियां कम से कम चाहिए और उसके लिए infrastructure को भी बहुत बड़ा काम करना पड़ेगा। अब रिटेल निवेशकों ने इसको बहुत अच्छे लोअर लेवल पर खरीदा हुआ है। देखिए हमने इसको काफी अच्छे समय से चालीस पैसे के आसपास इसको रिकमेंड किया था और ये डेली हाई ट्रेडेड वॉल्यूम रहता है। टेलीकॉम सेक्टर बहुत बढ़िया डिमांड रहेगी और गवर्नमेंट की एलआईसी का इन्वेस्टमेंट ये इसके लिए बहुत अच्छा पॉजिटिव खबर रहेगा। क्यों हो रहा है सबसे हाईएस्ट ट्रेडिंग? देखिए दो रुपए का शेयर भी अगर आप देखें तो आपके पास एक लाख है तो आप आराम से पचास हजार शेयर इसके खरीद सकते हैं। और कितना आपको निवेश करना चाहिए, एक चीज बस समझिए कि हमारा चैनल आपको रिकमेंड करता है अगर ये पेनी स्टॉक है, जैसा कि GTL Infra है तो अपने पूरे कैपिटल का दो प्रतिशत से ज़्यादा आप निवेश मत कीजिएगा। ये हम हर वीडियो में आपको सलाह देते हैं। अगर लार्ज कैप है तो पाँच प्रतिशत, स्मॉल कैप या मिड कैप है तो दो परसेंट तक रख सकते हैं। और व्हेन टू एग्जिट, इसका हम टेक्निकल व्यू बताएंगे कि अभी जो मोमेंटम चल रहा है उसको कहाँ तक लेके जा सकता है, उसके लिए आपको आगे टेक्निकल व्यू दिखाएंगे। तो अगर वॉल्यूम को देखा जाए तो पिछले कुछ समय से इसमें बहुत इंटरेस्टिंग वॉल्यूम बन रहा है। देखिए टावर कितने बड़े-बड़े बन रहे हैं, करीब करीब half a billion share hand exchange हो रहे हैं इसमें यहाँ पर। और ये एक टावर यहाँ पर भी बहुत बना था बढ़िया, जिसमें कि वॉल्यूम इसने अपटिक दिखाया था। तो ये क्लियर इंडिकेट है कि वॉल्यूम के साथ ये ग्रोथ दिखा रहा है अपनी। एवरेज अगर वॉल्यूम देखा जाए तो इसका करीब करीब पंद्रह से बीस करोड़ के आसपास शेयर हैंड एक्सचेंज होते हैं डेली, जिसकी वजह से ये बहुत बड़ी लाइमलाइट पे है। और फाइव जी की अब रिक्वायरमेंट गवर्नमेंट की बहुत बड़ी है और आगे आने वाले तीन सालों में इसका ऑर्डर बुक बहुत ही बढ़िया लगेगा। यहाँ पर हाई डिमांड रहेगी। जो तीनों कंपनी है बड़े वाली वो इसका infrastructure को यूज करेंगी और साथ साथ में टाटा ग्रुप का जैसा हमने आपको बताया था वहां से भी इनको सपोर्ट मिल सकता है, क्योंकि वोडाफोन आइडिया और बीएसएनएल का भी बात चल रहा है आगे इसके सर्विसेज को यूज करने के लिए। दो हज़ार बीस में डिलिस्टिंग की खबर आई थी जब जीटीएल को दो रुपए के भाव पे कंपनियां इसको बेचने की बोल रही थी कि हम इसको डिलिस्ट कर देंगे, बट ये सक्सेसफुल नहीं हो पाया। हो सकता है आगे फ्यूचर में करे, बट शेयर होल्डर इसको अप्रूव नहीं करेंगे जब तक कि बड़े-बड़े शेयर होल्डर लगे हुए हैं एलआईसी के और पब्लिक प्राइवेट बैंक जो बने हुए हैं वो इसको नहीं करने देंगे। जैसे मैंने बताया भारत के प्रधानमंत्री जी का विजन है कि हिंदुस्तान में सर्विस मिलनी चाहिए और कंपटीशन रहना चाहिए, तो कम से कम तीन कंपनियां रहेंगी और एक बड़ा infrastructure प्रोवाइडर रहेगा जो कि GTL Infra, और उसके लिए ये एलआईसी का सपोर्ट लेंगे यहाँ पर इसमें अपनी स्टेक बढ़ाने के लिए। और टाटा के जैसे बताया बीएसएनएल के साथ टाटा ग्रुप के साथ ग्रुप है और वो उनको GTL Infra का infrastructure यूज करेंगे टीसीएस के थ्रू कंबाइन कर कर। बीएसएनएल भी यहाँ पर थर्ड पार्टी की तरह से सपोर्ट कर सकता है इस एंगल के लिए। जो ये चीज बनेगी ये तीनों को बीएसएनएल, टाटा ग्रुप और टीसीएस का बनाकर ये एक बहुत ही पॉजिटिव स्ट्रक्चर माना जाएगा इस टेलीकॉम सेक्टर के लिए, और ये शॉर्ट टर्म में इसका यूजेज बढ़ाएगा और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी बढ़ेगा जो कि पॉजिटिव कैश फ्लो लेके जाएगा। देखिए GTL Infrastructure ने सत्रह लाख इक्विटी शेयर कन्वर्ट किए थे जीरो कूपन बॉन्ड के लिए बी वन कन्वर्जन पर, और ओवरऑल रेवेन्यू तो स्टडी रह रहा है बट कैश फ्लो जो है वो नेगेटिव है, जिसकी वजह से ये थोड़ा सा चैलेंज है। क्यू थ्री के रिजल्ट इतने profit same in line the expectation है, जब तक इसका यूजेज नहीं बढ़ेगा, जब तक इनकी बिल्स नहीं पे होंगे, तब तक ये थोड़ा सा रहेगा चैलेंज। देखिए शेयर होल्डर में देखा जाए तो तिरेपन परसेंट आपके इंस्टीट्यूशन बाइंग करे हुए हैं, और ये चीज जो आपके पास तिरेपन परसेंट के आसपास इंस्टीट्यूशन बाइंग है, इसमें पब्लिक के पास केवल इकतालीस परसेंट है। अब जैसा कि खबर माना जाए कि एलआईसी जो इसको आगे फर्दर अपना अभी एलआईसी का स्टेक सिर्फ तीन प्रतिशत है और उम्मीद लगाई जा रही है कि एलआईसी इसको 25% तक का स्टेक लेके जाएगा for supporting the government objective. और ये जो रिमेनिंग इसका 22% के आसपास आएगा वो पब्लिक इसको बेचेगी और लार्ज इन्वेस्टर्स इसको खरीदेंगे। जनरली यही होता है, पब्लिक जल्दी बेच के निकल जाती है और लार्ज इन्वेस्टर्स को होल्ड करके रखते हैं। तो ये जो 22% का अपटिक बना रहा है इसमें, ये इसको एक नई हाई पे लेके जाएगा। हमारे हिसाब से मल्टी ईयर हाई ये आने वाला है आने वाले समय में स्टॉक को। तो ये आप समझिए मल्टी ईयर हाई बनाने के लिए अभी इसमें एग्जिट करने की इतनी आसानी से जरूरत नहीं है। इसको आप होल्ड करके रखिए, बड़ी-बड़ी कंपनियां इसमें निवेश करेंगी जो इसके लिए बहुत ही पॉजिटिव लेके आएगा। अगर ब्रेकडाउन देखा जाए तो यूनियन बैंक 12%, आपका सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया 7%, बैंक ऑफ बड़ौदा 5%, इंडिया ओवरसीज बैंक 5%, केनरा बैंक 4%, आईसीआईसीआई बैंक 3% और एलआईसी के पास 3% का होल्डिंग है। आइए जरा टेक्निकल भी देखते हैं कहां पर इसको एग्जिट करना चाहिए। तो ये वॉल्यूम अगर हम मंथली बेसिस पर देखा जाए तो ये पिछले 6-7 महीने से अक्टूबर से लेकर ये बहुत बढ़िया आपका वॉल्यूम के साथ ग्रोथ हो रही है, जो कि एक पॉजिटिव साइन होता है। स्टॉक अपने पुराने हाई को तोड़कर नया हाई बना रहा है। इसने साल भर का एक नया हाई बनाया है, दूसरी बार उसको टच करने की कोशिश करेगा ढाई रुपए के आसपास, जो कि एक बहुत ही पॉजिटिव मोमेंटम है। अगर बुलिंजर बैंड को फॉलो करते हैं तो बुलिंजर बैंड को देखिए, बुलिंजर बैंड ने काफी अच्छा अपटिक दिखाया है। ये बहुत अच्छा कंसोलिडेशन फेज था। हमने कुछ टाइम पहले भी आपको बताया था जब हमने पुराना वीडियो डाला था कि ये कंसोलिडेशन फेज और क्लियर इंडिकेट कर रहा है कि कंसोलिडेशन को ब्रेकआउट देने की कोशिश करेगा, और वही हुआ। जहां डेढ़ रुपए में जिसने खरीदा अभी वो करीब करीब आपको 30% के आसपास रिटर्न दे रहा है within three within two week timeline. तो ये एक पॉजिटिव मोमेंटम है। सुपर ट्रेंड ने भी इसको बाय सिग्नल दिया है। आरएसआई 74 के आसपास है, थोड़ा सा कॉशियस रहेगा। फ्रेश एंट्री यहाँ पर आरएसआई के बेसिस पर शायद ना करने की सलाह देंगे। और अगर मूविंग एवरेज को देखें तो मूविंग एवरेज ने इसको बाय सिग्नल दिया हुआ है जब से इसने ये लेवल क्रॉस किया था एक रुपए के आसपास का, तो तब से अभी भी इसका मोमेंटम पॉजिटिव ही है यहाँ पर स्टॉक में। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट पैरामीटर हम आपको बताना चाहते हैं, देखिए ये सबसे पहले हमारे हिसाब से अब चार रुपए का टारगेट बहुत जल्दी तोड़ने वाला है। तो ये आने वाले कुछ ही महीने में इसका टारगेट, जैसे ही इसने उम्मीद हमारी लगाई जाएगी, जैसे ही इसने दो रुपये साठ पैसे का लेवल तोड़ा तो अगला टारगेट इसके लिए ये चार रुपए का रहेगा। तो अपने चार्ट पर मार्क करके रखिए, चार रुपए इस स्टॉक पर ये आने वाला है बहुत जल्दी। साथ साथ में जैसे ही चार रुपए टूट जाता है तो फिर अगला टारगेट इसका आठ रुपए रहेगा। तो इस स्टॉक में कोई भी जल्दी करने की जरूरत नहीं है आपको। ये स्टॉक आपको लॉन्ग टर्म के लिए एक वेल्थ क्रिएटर है। देखिए जिसने 40 पैसे पर हमारे कहने पर ये स्टॉक खरीदा है और अगर चार रुपए हो जाता है तो यहाँ पर आपको सीधा का सीधा 10 गुना प्रॉफिट मिल रहा है इस स्टॉक में। और अगर थोड़ा पीछे जाएं तो उसके बाद में अगर ये सस्टेन कर पाया यहाँ पर, तो जो ये फॉल हुआ था 15 तक का, ये फिर अगला टारगेट का 15 आएगा, बट वो थोड़ा लॉन्ग टर्म के व्यू देख रहे हैं, कम से कम 4-5 साल आपको वेट करना पड़ेगा। अभी के लिए शॉर्ट टर्म के लिए दो टारगेट आप अपने पास बनाकर रखिएगा हमारे हिसाब से। क्वेश्चन है।